हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पीएम मोदी जी की माता जी का निधन हो गया तीस तारीख को, शुक्रवार तीस दिसंबर 2022 को। वह सौ वर्ष की थी। बुधवार को उनकी तबीयत बिगड़ गई थी, जिसके बाद उनको हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। पीएम मोदी की माता जी हीराबेन का जो जीवन था वो अत्यंत कठिन परिस्थितियों में भी मूल्य के प्रति निष्ठा एवं ईश्वर के प्रति अटूट आस्था के बल पे सतत कर्मशील रहने वाले सार्थक जीवन का महान उदाहरण है। हम ऐसी पुण्य आत्मा को प्रणाम करते हैं। भगवान उनको अपने चरणों में स्थान दे। आज हम नरेंद्र मोदी जी की जन्म कुंडली से देखेंगे कि उनकी माँ जो हीराबेन थी, उनकी लंबी आयु की क्या योग है। जैसे कि हमने पहले भी बताया कि आप रिश्तेदार की कुंडली से भी अपना भविष्य जान सकते हैं। इसी संदर्भ में हमने पहले जाह्नवी कपूर की कुंडली से श्रीदेवी की जो अचानक मृत्यु हुई थी उसका योग देखा था। आज हम नरेंद्र मोदी जी की जन्म कुंडली से देखेंगे कि उनकी माता की लंबी आयु के कौन से योग हैं कुंडली में। ये है नरेंद्र मोदी जी की कुंडली। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि जो कुंडली का फोर्थ हाउस होता है, चौथा जो घर होता है, वो उसका संबंध माँ से होता है। तो यहाँ पे जो चौथा घर है उसमें शनि की राशि है, जिसमें कि बृहस्पति बैठे हुए हैं। बृहस्पति जैसा कि हम जानते हैं गुरु हैं, मार्गदर्शक हैं, सादा जीवन उच्च विचार इनका लाइफ का मोटो होता है। अपने धर्म के प्रति ये समर्पित होते हैं, अपने जो धार्मिक मूल्य हैं उनके प्रति समर्पित होते हैं। तो ऐसा ही व्यक्तित्व उनकी पीएम मोदी की माताजी का भी था। वह भी काफ़ी धार्मिक स्वभाव की थी, जीवन मूल्य के प्रति समर्पित थी, ईश्वर के प्रति उनकी अटूट आस्था थी। शनि जो है, शनि की राशि है, तो शनि जो है कठिन परिश्रम से सतत कर्मशील रहने के लिए प्रेरित करता है। बृहस्पति की चौथे घर में उपस्थिति उनकी माँ के व्यक्तित्व के बारे में हमें सही जानकारी मिलती है। यहाँ पे हम देखें तो जो चंद्र होता है, चंद्रमा जो है माता का कारक होता है। चंद्रमा जो है इस कुंडली में नीच का होकर लगन में बैठा है। जब कोई प्लैनेट नीच का हो जाता है तो वो जीवन में संघर्ष देता है, व्यक्ति को संघर्षपूर्ण परिस्थितियों का सामना करना पड़ता है, उसके बाद ही उसको सफलता मिल पाती है अगर उसका नीच भंग हो गया। जैसा कि हम जानते हैं यहाँ पे मंगल जो है अपनी खुद की राशि में बैठे हुए हैं लगन में ही, तो इससे चंद्र का नीच भंग हो रहा है। तो यानी कि आफ्टर संघर्ष जो है सफलता निश्चित है। यहाँ पे नीच भंग किसके द्वारा होगा? है मंगल के द्वारा। मंगल कौन है? मंगल जो जो है ज्योतिष में मंगल को भूमि पुत्र कहा गया है, संतान। तो यहाँ पे जो नीच भंग होगा वो पुत्र के द्वारा हो रहा है। मंगल और चंद्र के योग को जो है माँ बेटा योग भी कहा जाता है, जो कि एक बहुत ही पावरफुल योग होता है। यहाँ पे मंगल महापुरुष योग में है, तो मंगल जो है यहाँ पे चंद्र के साथ में बहुत ही सुंदर योग बना रहा है, जो कि कुल को तारने वाला, देशभक्त, मातृभक्त, कुल और देश का नाम रोशन करने वाला संतान जो होती है वो इस तरह की होती है। यहाँ पे जो ये योग बनना है वो फोर्थ हाउस से दशम भाव में बनना है, और दशम भाव में चंद्रमा जो है उच्च का माना जाता है कालपुरुष कुंडली के। किसी भी जो कुंडली है उसका जो लगन होता है उसके उससे जो अष्टम भाव होता है वो उसकी आयु के बारे में, उसकी डेथ के बारे में हमको बताता है। यहाँ पे जो फोर्थ हाउस है उससे अष्टम भाव कौन सा है? ग्यारहवां भाव, जो कि हमें माता की आयु, माता की डेथ के बारे में बताएगा। यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो आठवां भाव है, चतुर्थ को, चतुर्थ भाव से जो आठवां भाव है वहाँ पे उच्च के बुध बैठे हैं, जो कि सूर्य और केतु के साथ में बैठे हैं। तो यहाँ पे बुध आदित्य योग, ध्वजा योग, बहुत ही सुंदर योग बनते हैं। लेकिन क्योंकि माता के लिए क्योंकि अष्टम भाव है, तो यहाँ पे जो बुध हैं वो विपरीत राजयोग में भी हैं, और विपरीत या राजयोग जब भी होते हैं कुंडली में वो बहुत ही इफेक्टिव, असरदार होते हैं। और इनकी माता जी की लंबी उम्र का जो एक प्रमुख कारण है वो है विपरीत राजयोग, जो कि बुध के द्वारा बन रहा है अष्टम भाव में।
यहाँ पे हम देखें तो जो बृहस्पति है वो लगन में है। जब भी बृहस्पति लगन में होते हैं, माता के लगन में बृहस्पति बैठे हैं, तो बृहस्पति जब भी लगन में होते हैं, कहते हैं कुंडली के हज़ार दोषों को वो दूर कर देते हैं और व्यक्ति को एक सात्विक और एक अच्छा इंसान व्यक्तित्व देते हैं। तो यहाँ पे बृहस्पति की जो लगन में उपस्थिति है ये भी जो है आयु को लंबा करती है। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि माता जी की उम्र क्योंकि हंड्रेड पूरी हो चुकी थी, तो उम्र का भी उम्र उम्र के कारण भी कुछ उनको हेल्थ इश्यूज़ हुए थे। तो यहाँ पे देखा जाए तो बुध जब अष्टम भाव में होता है तो व्यक्ति को नर्वस सिस्टम संबंधी समस्या या बुखार इस तरह की समस्या हो होती है। और सूर्य जो है हार्ट का कारक है, हार्ट, क्योंकि सूर्य जो है कालपुरुष कुंडली के पंचम भाव का स्वामी है, जो कि आपके हार्ट को, दिल को रिप्रेजेंट करता है। साथ में केतु के होने से यहाँ पे हार्ट संबंधी समस्याएँ, समस्या के कारण जो है डेथ की संभावना दिखती है। चंद्रमा जो है लगन में जो चंद्रमा है, चंद्रमा जैसे कि हमने बताया कि माता का कारक है, चंद्रमा भी जो यहाँ पे चंद्रमा का जब मंगल के साथ में होना और राहु की पंचम नवम दृष्टि होना, ये भी जो है हार्ट इश्यूज़ को बताते हैं, हार्ट संबंधी समस्या को बताते हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हम रिश्तेदारों की कुंडली से भी अपना भविष्य जान सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। Thank you.